तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JDComputer में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, हम जब भी आते न्यू जानकारी के साथ आते हैं, तो आज हम फिर हाजिर हुए एक और न्यू जानकारी के साथ, एक और न्यू लेटेस्ट अपडेट के साथ। उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए दोस्तों यहाँ पर चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस, ताकि इसी तरीके से हम जो भी नया वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों बात करेंगे, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक जरूर कर लीजिए। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर आज हम बात करेंगे आपके MP TASS के माध्यम से। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर फाइनली बहुत दिन से आपकी केवाईसी नहीं हो रही थी। केवाईसी के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके फॉर्म भी नहीं भरे जा रहे थे, तो लेकिन दोस्तों आप फाइनली फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। एक दो दिन से दोस्तों यहाँ पर लिंक धीरे धीरे चल रही थी, लेकिन अब यहाँ पर वर्किंग पर हो गई है लिंक। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ का मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपकी ये लिंक है, लिंक दोस्तों यहाँ पर केवल और केवल आपके गवर्नमेंट कॉलेज का ही लिंक अपडेट हुआ हुआ है। अभी प्राइवेट किसी भी कॉलेज की लिंक अपडेट नहीं हुई है, डाटा आपका यहाँ पर फाइंड नहीं हो रहा है। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम चेकआउट कर लेते हैं। चेकआउट में सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपने जो प्रोफाइल बनाई है, यूजर आईडी बनाया है, वो यूजर आईडी आपको यहाँ पर लिख देना है। नीचे आपको पासवर्ड देना है, नीचे पासवर्ड सेम आपको जो भी आपने पासवर्ड बनाया था वो आपको लिखना है। यदि आपने पासवर्ड भूल गए हैं तो आप फॉरगेट करके भी ओटीपी से आप अपना पासवर्ड दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लॉगिन होते हैं। लॉगिन में दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी प्रॉब्लम आ जाती है, एक बार में लॉगिन सही से नहीं हो पाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम दोबारा से लॉगिन करने की कोशिश करते हैं। लॉगिन में आपको जो आपका यूज़र आईडी है दोस्तों वो आपका पीआर से स्टार्ट होगा लॉगिन आईडी। इसके बाद नीचे आपको पासवर्ड दिया गया होगा तो वो आपको पासवर्ड लिखना है। पासवर्ड जैसे ही आप करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। नीचे आपको लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन आ रहा होगा पीएमएस का, एप्लीकेशन, उस पर क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन अप्लाई वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको 21-22 का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, फ्रेश सेलेक्ट करना है। फ्रेश मतलब उन कैंडिडेट के लिए जो आपके फर्स्ट ईयर में है, फर्स्ट ईयर यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। पीजी हो तो भी आपका फर्स्ट ईयर आएगा, और यदि आप एमए एमएससी वाले हैं या फिर बीए बीएससी वाले हैं, उन सब के लिए दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट ईयर का ही ऑप्शन आता है, सेमेस्टर का ऑप्शन नहीं आता। यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है मध्य प्रदेश। यहाँ से आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है, जो भी आपका जिला है वो आपको जिला सेलेक्ट करना है। मध्य प्रदेश के सभी ज़िले आपको दिए गए हैं, चाहे आप मध्य प्रदेश में किसी भी ज़िले से हो, सभी ज़िले में लगा। इसके बाद दोस्तों जिला सेलेक्ट करने के बाद आप जिस भी ज़िले की सेलेक्ट करेंगे उसका आपको यहाँ पर कॉलेज आएगा। फिलहाल की डेट में दोस्तों यहाँ पर प्राइवेट की कोई भी कॉलेज यहाँ पर शो आउट नहीं हो रही है, तो यहाँ पर केवल और केवल सरकारी कॉलेज हैं जो भी हैं वो आपकी यहाँ पर दिए गए हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी के भी दोस्तों यहाँ पर दिए गए हैं, गवर्नमेंट आईटीआई के हैं, पॉलिटेक्निक है, बाकी जो भी आपके लोकल क्षेत्र की जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। यदि आप शॉर्ट में यहाँ पर सर्च करना चाहते हैं तो कॉलेज का नाम लिख दीजिए, यहाँ पर कॉलेज आपका अपने आप सर्च हो के आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एडमिशन और प्रवेश की तिथि देना है। तो जब भी आपने फ़ीस भरी थी फर्स्ट ईयर में, आपने प्रवेश लिया था, वो पहले जो फ़ीस की रसीद है उसमें एडमिटेड लिखा होगा दोस्तों, वो आपको यहाँ पर डेट देना है प्रवेश की तिथि में। जो भी आपने फ़ीस भरी थी उसी की डेट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर वो डेट लिखेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम डेट डाल लेते हैं। डेट यहाँ पर आपको कैलेंडर के माध्यम से करना है, इसको आप ओके कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देना है एडमिशन आईडी। तो दोस्तों यही मेन है आपकी एडमिशन आईडी। ये आईडी यदि आपकी फाइंड हो जाती है तो आपका यहाँ पर फॉर्म भर जाएगा, क्योंकि इसी आईडी से आपका फेचिंग होकर डाटा, जो भी आपका पूरा डाटा रहता है वो मैच हो जाता है। जैसे देख लीजिए आपका एडमिशन रिकॉर्ड संबंधित नोडल वित्तीय अधिकारी द्वारा संबंधित उसमें अपडेट नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर इन कैंडिडेट का फॉर्म अपडेट नहीं हुआ है तो इनका स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भरा जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम दूसरा चेकआउट करते हैं। दोबारा से यहाँ पर अप्लाई वाले सेक्शन पर जाएंगे। अप्लाई वाले सेक्शन पे जाने के बाद दोबारा से हम यहाँ पर फर्स्ट ईयर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, दोबारा से हम यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करेंगे। स्टेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम दूसरा कॉलेज भी सिलेक्ट करके देखते हैं। यदि ऐसा हो सकता है कभी-कभी किसी भी कॉलेज में स्टार्ट ना हुए हों, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, लेकिन किसी-किसी कॉलेज में वो स्टार्ट हो गए हैं। तो यहाँ पर हम दोबारा से सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हम कॉलेज दोबारा से कॉलेज भरेंगे, कॉलेज को हम चेंज करेंगे क्योंकि दूसरा फॉर्म है ये। यहाँ पर हम दोबारा से एडमिशन आईडी को ज़रूर चेकआउट करेंगे। एडमिशन आईडी दोस्तों आपको वही देना है जो आपने फ़ीस भरी है, उसी में आपको यूजी वालों को 12 से स्टार्ट होगा, पीजी वालों का यहाँ पर 22 से स्टार्ट होगा, तो वही आईडी आपको यहाँ पर भरना है। बाकी आपकी यहाँ पर कोई भी ऐसी एडमिशन की आईडी नहीं है। यदि आप आईटीआई वाले हैं तो आपको आईटीआई वालों को रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है। यदि आप यूनिवर्सिटी लेवल वाले हैं तो आपका जो एंट्रेंस का रजिस्ट्रेशन नंबर था वो आपको एंट्रेंस का एप्लीकेशन आईडी, रजिस्ट्रेशन नंबर वो ही एक ही कहलाता है, वो ही आपको यहाँ पर भरना है। तो आईटीआई वाले यहाँ पर आईटीआई का रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे जो फर्स्ट टाइम मिला था। कॉलेज वाले बीए बीएससी या फिर एमए एमएससी वाले जो आपको ई प्रवेश के माध्यम से जो आपको नंबर प्राप्त हुआ था वो आपको नंबर भरना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पीजी वालों के लिए बाईस डबल जीरो से होगा या फिर बाईस से स्टार्ट होगा। यूजी वालों का यहाँ पर बारह से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर स्टार्ट होगा। जो आपने फीस भरी है एडमिटेड लिखा होगा उस फीस की रसीद में, वो ही आपको यहाँ पर भर देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम दोबारा से दूसरे फॉर्म में भर के देखते हैं कि क्या हमारा फॉर्म यहाँ पर सबमिट होता है या फिर नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम अगेन से यहाँ पर हम डेट डालेंगे, डेट डालेंगे और यहाँ पर हम ब्राउज़ करेंगे आय प्रमाण पत्र को। आय प्रमाण पत्र लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम दोबारा से इसको कंप्लीट करेंगे और यहाँ से हम आय प्रमाण पत्र को लगा के देखेंगे। यहाँ पर हम कंप्लीट करेंगे और जो हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए, इसकी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। यहाँ पर ये आप बार बार ऑप्शन आता है, इसको आप क्लोज़ कर दीजिए। यहाँ पर आपको डेट डालना है एडमिशन की, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर या फिर एडमिशन नंबर जो भी रहेगा वो आपको यहाँ पर फुलफिल करना है। तो चलिए हम यहाँ पर एक बार चेकआउट कर लेते हैं। चेकआउट में दोस्तों यहाँ पर आपको वो नंबर भरना है। तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा जो है वो साइड या फिर यहाँ पर भी दोस्तों वही प्रॉब्लम आ रही है कि आपका रिकॉर्ड संस्था द्वारा अपडेट नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर एक और फॉर्म हम चेकआउट करेंगे, उसका भी हम यहाँ पर फॉर्म भर के देंगे। फॉर्म बस दोस्तों यहाँ पर केवल पाँच मिनट का ही आपको फॉर्म रहेगा, ज़्यादा इतना लेंदी फॉर्म नहीं है। आपको केवल यहाँ पर सबमिट करना है। सबमिट करेंगे दोस्तों यहाँ पर जैसे आप सबमिट करेंगे एप्लीकेशन नंबर और यहाँ पर एडमिशन की डेट, तो आपका यहाँ पर पूरा डाटा कम्प्लीटली शो आउट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों कैसे आपका डाटा शो होगा वो भी आप देख लीजिए। यदि आपका डाटा मैच होता है तो यहाँ पर आप ज़रा से नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर पूरा जो डाटा रहेगा आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके अनुसार ही यहाँ पर आपका डाटा आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ज़रा से आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको ये जो डाटा रहेगा वो आपको नॉर्मली तरीके से शो आउट हो जाएगा। बस आपको दोस्तों यहाँ पर आय प्रमाण पत्र ही अपलोड करना है। आय प्रमाण पत्र दोस्तों यहाँ पर आप दो एम बी में कर सकते हैं। आप इसको जेपीजी फॉर्मेट में, पीडीएफ में, वर्ड में, डॉक में, जिसमें भी चाहें आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली तरीके से आपको यहाँ पर आय प्रमाण पत्र जो है वो आपको यहाँ पर ब्राउज़ करना है। ब्राउज़ में दोस्तों यहाँ पर आपके लिए ब्राउज़ वाले सेक्शन पे आपको क्लिक कर दीजिए। यहाँ से आप अपना आय प्रमाण पत्र लगा दीजिए। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम ब्राउज़ करते हैं। ब्राउज़ करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको ब्राउज़ पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको आय प्रमाण पत्र लगाना है। यहाँ पर आपको ओके कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, आपका यहाँ पर डाटा सेव एंड नेक्स्ट हो जाएगा। सेव एंड नेक्स्ट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दोबारा से सभी चीज़ें कंप्लीटली एक बार चेकआउट कर लीजिए। आपका सारा डाटा दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा। डाटा आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप एक बार दोबारा इस पर चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप सबमिट करेंगे, सबमिट करेंगे, यहाँ पर हाँ पे क्लिक करेंगे। हाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सबमिट हो जाएगा। फाइनली सबमिट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप इसको कंफर्मेशन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपका जो सबमिट होगा, सबमिट के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन नहीं आएगा। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आप प्रिंट का ऑप्शन बाद में आपको दूसरी जगह से दोबारा से आपको प्रिंट निकालना है। यहाँ पर अगेन से हम सबमिट करेंगे तो ऑलरेडी आपका डाटा यहाँ पर सबमिटेड बताएगा। तो दोस्तों ज़्यादा इतना लेंदी नहीं है आपको यहाँ पर फॉर्म भरना, बस सिंपल सा है। दोबारा से हम यहाँ पर चेकआउट करेंगे, चेकआउट करेंगे दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट कीजिए क्योंकि सर्वर तो थोड़ा सा अभी स्टार्ट हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर होगा, यहाँ पर स्कॉलरशिप ऑलरेडी रजिस्टर्ड या ऑलरेडी सेव हो चुका है। यहाँ पर इसको आप क्लोज़ कर दीजिए। एक बार दोस्तों यहाँ पर सबमिट हो जाता है तो आपको यहाँ पर सिंपल तरीके से क्लोज़ करना है। क्लोज़ करने के बाद, बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ज़रा सी नीचे आना है। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस पे जाना है। एप्लीकेशन स्टेटस पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पूरा डाटा दिखाई देगा, यहाँ से भी आपको दिखाई दे जाएगा। और लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का, तो इस वाले प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म को आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ से आप अपना सारा डाटा चेकआउट कर सकते हैं और यहाँ से सिंपली तरीके से आप अपना प्रिंट अपने पास फ्यूचर रेफरेंस के लिए, फर्दर रेफरेंस के लिए रख सकते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही।
वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके मन में कोई डाउट होता है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं at the rate JDComputer। यहाँ भी मैं गवर्नमेंट जॉब संबंधित, डेली करंट अफेयर संबंधित, डेली न्यूज़ संबंधित सभी प्रकार की जानकारी अपडेटेड करता रहता हूँ। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद।